आईकू ये वीवो का ही सब ब्रैंड है और इस ब्रैंड ने इंडिया में अपना पहला स्मार्ट फोन लॉंच कर दिया है जिसका नाम है आईकू 3 दोस्तों ये है आईकू 3 और ये जो स्मार्ट फोन है इसमें कॉलकाम स्नाप ड्रैगन 865 अक्टा कोर प्रसेसर का उप्योग किया गया है यह जो चिपसेट है यह 5G नेबल है और इंडिया में फिलाल दो ही हैंसेट लॉंच हुए हैं जो इस परकार के चिपसेट का उप्योग एक फीचर बहुत पसंद आया और वह आपको कैमरे में देखने को मिलेगा कैमरे में एक AI आटो फोकस फीचर दिया हुआ है और देख सकते हैं किस प्रकार से मेरे आए को यह ट्रैक कर रहा है और आटमाटिकली फोकसिंग कर रहा है अब जो फीचर है खास करके आपको डिज अब बगाता हूँ आपने देखा कि मेरा जो वीडियो है तोड़ा सा अलग प्रकार का है और यह जो नबॉक्सिंग है यह भी अलग प्रकार की होगी देखते रहे नमश्कार दोस्तों मैं हुगोगी और देख सकते हैं कि मेरे पास दो बॉक्स पैकिंग है आईकू यहां प वाला है मुझे लगता है कि आईकू ने बहुत ही बढ़िया किया है यहां पर दो ऑप्शन्स दिये होए हैं 5G या फिर नॉन 5G क्योंकि वैसे भी 5G इंडाय में अब तक आया नहीं है चलिए दूस्तों मैं आपको इसकी अंबॉक्सिंग करके बताता हूँ यह देखे इस से इसे पैक किया हुआ है यह जो 5G मुझे मिला हुआ है इसमें 12GB RAM है और 256GB internal storage space है और यह लिए बॉक्स को मैंने खोल दिया है बॉक्स के पैकिंग थोड़ी सी अजीब किसम की है यह देखें काफी इंट्रस्टिंग है बॉक्स के अंदर आपको यह हैंसेट मिलेगा यह है 3 5G variant अभी exciting color options में available है यह एक color variant है और यह वाला भी कुछी दिनों में available होगा तो बॉक्स में आपको इस प्रकार की packing मिलेगी यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है और इसे मैं खोल देता हूं यह USB to USB type C data cable है और देख सकते हैं कि इसका जो design है तो अलग प्रकार का है यह जो design है खास करके gaming के दुरान भी काफी आपको comfortable experience मिलने वाला है और दूसरी चीज़ यह है कि यह जो भाग है खास करके इसका damage होने का chances बहुत ही कम होता है इस प्रकार के connectors का उप्योग करके एक बहुत ही बढ़िया किसम का case दिया हुआ है जो कि बहुत ही मजबूत किसम का है और य किम ट्रेजेक्टर पिन है यूजर मानुल है वारंटी कार्ड है बॉक्स के अंदर प्रीमियम क्वार्टी का earphone भी दिया हुआ है जो कि अच्छी बात है कुछ extra earplug caps दिया हुआ है और यह काफी इंटरस्टिंग है बॉक्स के आपको 55W का super flash charger मिलता है जो की super flash charge technology support करता है त एक से बढ़कर एक color options में आते हैं यह देखे खासकर मुझे यह जो color है बहुत पसंद आया handset की जो body है थोड़ी सी curve किसम की है पकड़ने में काफी comfortable है और इसकी जो build of finishing है premium किसम की है जो power button है उस पर एक texture दिया हुआ है और साथ में एक अलग color दिया हुआ है ताकि यह वह easily identify in fact जब आप अपनी उंगलिया इस पर रखते हैं तो जो texture है वह आप feel कर सकते हैं और यह जो आप देख रहे हैं यह touch sensitive area है खास करके gaming के दौरान काफी काम में आ सकता है अगर आप अब जी खेलते हैं तो इसे as a trigger button की तरह उप्योग कर सकते हैं left hand side पर यह special AI button दिया हुआ है उपर audio jack है secondary microphone है और नीचे speaker outvent है USB type support है primary microphone है और यह है SIM tray जिसे मैं जग करके आपको बताता हूं यह लीजिए SIM tray को मैंने जग कर लिया है और यह dual SIM slots के साथ में आते हैं यह रिखे यह है 2 और यह है 1 यहां पर microSD card slot नहीं दिया हुआ है वैसे भी जरूत नहीं है बहुत ही चलिए अब मैं आपको फटा फट इसके specifications के बारे में बता जेता हूं जो कि आपको काफी interesting लगने वाला है यह 8GB या 12GB RAM options और 256GB storage options में available है इसमें in display fingerprint sensor दिया हुआ है और यह IQUI run कर रहा है जो Android 10 based है प्रोसेसर के अगर बात करें तो snapdragon 865 octa core यह 6.44 inches का screen है full HD plus resolution के साथ में आत करता है और दोस्तों यह super AMOLED display है display की quality बहुत ही बढ़िया है camera के अगर बात करें तो rear side पर quad cameras दिया हुआ है 48 megapixel का primary camera है 13 megapixel का telephoto camera है जो 20x digital zoom support करता है 13 megapixel का wide angle camera है और 2 megapixel का bokeh camera है यहाँ पर sony IMX582 sensor का उप्योग किया गया है और यह EIS support करता है मतलब कि आपको बहुत ही stable video footage मिल सकता है और जो front camera है वो punch hole display में दिया हुआ है 16 megapixel का selfie camera है और दोस्तों इसे punch hole कहे लीजिए या फिर notch कहे लीजिए और यह बहुत ही छोटा किसम का है इस segment में इस handset में 4440 mAh की non removable battery है और box में 55 watt का fast charger दिया हुआ है जो कि इस battery को बहुत ही जल्दी fast charge कर पाएगा तो overall देखा जाए तो जो handset है इसको specification एकदम premium किसम का है इसको design है यह पी premium किसम का है और इसका प्राइजिंग है काफी बढ़िया है शुरुआत होती है 36,990 रुपीज से दोस्तों इसको camera quality है बहुत ही बढ़िया किसम की है मैं आपको कुछ sample shots बता देता हूं जिससे आपका idea मिल जाएगा कि जो handset है की quality कैसी है और जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बता दिया था कि इसमें AI autofocus technology का उप्योग किया गया है जो कि बहुत ही बढ़िया है और बहु यूजर है उसे कहीं भी जाने की ज़रुत नहीं है pick and drop facility दिया हुआ है अगर माननीजिए handset में कुछ problem है तो जो service personals है वो खुद आपके office में या फिर घर में आ जाएंगे जो handset है उसे pick कर लेंगे अपने यहां पर ले जाएंगे उसे fix करेंगे और फिर से आपके यहां प options में available है IQ3 और IQ3 5G कीमत शुरू होती है 36,990 रूपी तो दोस्तों यह जो handset है यह आपको कैसे लगा comments के मादम से आप मुझे बता सकते हैं और खास करके इन में से आपको कौन सा color सबसे best लगा यह भी आप comments के मादम से मुझे बता सकते हैं इस handset का पूरा review में जल्द ही ल है